नमस्कार, मेरा नाम प्रियंका कुमारी है और आज मैं आपको किसान उत्पादक कमपनी के बारे में कुछ बताऊंगी तो हम सभी जानते हैं कि भारत क्रिशी प्रधान दे से फिर भी यहां किसानों की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है किसानों की आर्थि के स्थिती में सुधार लाने और उनकी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने किसान उत्पादक कमपनी के शुर्वात की है जिसको फार्मर पड़ियोशर कमपनी भी कहते हैं यह कंपनी किसानों का एक समू होता है जो पंजिक्रित या रजिस्टर भी होता है जिस पर मालिका नाहग, नियंत्रन और प्रबंधन की पूरी जिम्मेवारी इसके सदस्योंग पर ही होती है यह संगठन किसानों को केवल उत्पादन बढ़ाने ही नहीं, बलकि उनके उत्पादों को उचित मुल्य और बाजार की भी ब्योस्था कराती है जारखंड में यह कारियर MKSP के तहत JSLPS याने जारखंड State Livelihood Promotion Society के सहयोग से चलाया जा रहा है दीदी, हम तो PG में जुड़े हैं, लेकिन किसान उत्पादक कमपनी के विशे में हमें जानकारी नहीं है, तो आप बताइए ना देखिए दीदी, किसान उत्पादक कमपनी का गठन किसानों को लाप पहुचाने के लिए ही किया गया है यह उत्पादक कम्पनी कई सहयोगी संस्थाओं के साथ मिलकर कारे करती है जैसे गांके स्तर पर बना उत्पादक समू, कलस्टर या संकूल स्तर पर बना ग्रामीन सेवा केंद्र तथा पशुधन विकास के लिए शमे की पशुधन विकास केंद्र पीजी से तो हम भी जुड़े हैं लेकिन हम लोगों को क्या फैदा है और यह कम्पनी कैसे काम करेगी देखिए दीदी सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि किसान उत्पादक कम्पनी के अंतरगत बने ग्रामीन स्तर पर उत्पादक समू का क्या कारे होता है पहला काम गाउं में खेती के लिए जरूरी सामगरियों की मांग को इकठा करना तथा एक्षात खरिदना दूसरा काम गाउं में फसल की उपच को बढ़ाने के लिए वैज्यानिक तरीकों का प्रयोग करना तथा एकेम यानि आजिविका क्रिशक मित्रों की मदद से प्रश या ओजारों को उपकरन बैंग के माध्यम से किशानों को किराई पर उपलब्द कराते हैं या बेचते हैं यह अच्छा काम है दी जिसके केति भारे में बहुत मद़ था यह स्रों पर जूड़ें झुड़ने कीतना ही नहीं शमेकित पशुधन विकाश केंदरी की तरब से पशुओं के लिए चारा दवा आदी भी उपलब्द कराया जाता है तथा उनके देख भाल के लिए APS यानी आजिवी का पशुशकी के माध्यम से समय समय पर प्रशिक्षन भी दिलाया जाता है इसे जुड़ने से किसानों को फैदा ही फैदा हो चाहे बातू खेतिबारी से हो चाहे पसुपालन से हो दिदी केवल इतना ही नहीं यह कमपनी आपके उत्पादों के लिए चाहां एक तरफ बड़ा बजार उपलब्द कराती है वहीं दूसरी तरफ किशानों को उचित मूलत दिलवा कर उनका आर्थिक लाब भी करवाती है।